हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत है आपके YouTube channel Bulltrading में। दोस्तों आज की वीडियो हम जानने वाले हैं कि जो Sbi securities का जो न्यू ऐप है उसमें हम फंड को कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, आज की वीडियो हम ये देखने वाले हैं। तो दोस्तों बने रहिए इस वीडियो में। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ में बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं ताकि आपको नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये जो मैंने ओपन किया हुआ है Sbi securities का नया वाला ऐप ओपन किया हुआ है, ये अभी हम वॉच लिस्ट में हैं, तो हमें जाना है हमारे अकाउंट वाले सेक्शन पे जहां हम फंड को ऐड और Withdrawal कर सकते हैं। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें जाना है, ये जो तीन लाइनें हैं आपकी, वहाँ पे आप क्लिक कीजिए। तो जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो ये साइड में एक विंडो ओपन होके आ जाती है। यहाँ आप दो चीज़ देखेंगे, limit and hold release fund. तो पहले हम लिमिट में जाके चेक करते हैं कि हमारा पास अगर कितना फंड है, ये हम चेक कर लेते हैं है या नहीं। तो हम लिमिट पे क्लिक करते हैं, तो लिमिट पे क्लिक करने के बाद हम फंड वाले सेक्शन पे पहुंच जाएंगे। अब फंड वाला ये हमारा सेक्शन आ चुका है। अब यहाँ आप नोट कीजिएगा available limit A minus B जो भी है, पर अभी ये हमारी ज़ीरो ज़ीरो लिमिट है। ज़ीरो ज़ीरो लिमिट का मतलब है हमारे पास अभी कोई फंड अवेलेबल नहीं है। चाहे तो हम यहाँ चेक कर सकते हैं। आप यहाँ लेज़र में चेक करेंगे तो ज़ीरो फंड अवेलेबल है और होल्ड वाले में भी हमारा ज़ीरो है, इसलिए हमारी जो लिमिट है वो हमारी ज़ीरो है। ठीक है, अब हम देखते हैं कि अब हमें अगर फंड को ट्रांसफ़र करना है तो कैसे करना है। होल्ड के बारे में हम अलग से वीडियो बनाऊंगा क्योंकि बहुत लोग कंफ्यूज हैं और दोनों में क्या अच्छा है क्या डिफरेंस है, दोनों चीज़ देखने वाले हैं। तो हम होल्ड फंड पे सिलेक्ट करते हैं। जैसे ही हम सिलेक्ट करते हैं यहाँ आपको कई सारे ऑप्शन यहाँ मिलेंगे। पहला मिलेगा होल्ड, दूसरा है आपके पास ट्रांसफ़र का, तीसरा है रिलीज का, चौथा है विड्रॉ का, एंड लास्ट में आपकी ट्रांसफ़र हिस्ट्री है। ठीक है, तो अभी हम होल्ड वाले सेक्शन को छोड़ देते हैं। अभी हम जाते हैं ट्रांसफ़र वाले सेक्शन पे। हम इस पर ट्रांसफ़र वाले पे सिलेक्ट कर लिया। अब ये गाइज ये आ चुका है ट्रांसफ़र वाला सिलेक्शन सेक्शन। तो यहाँ आप देखेंगे एक जो ये आपका लिंक अकाउंट है SBI, mostly अगर लोगों ने Sbi securities में अगर अकाउंट खुलवाया है तो अधिकतर लोगों का SBI में सेविंग अकाउंट भी होता है, तो अधिकतर वो लिंक कर देता है। अगर हो सकता है कि बहुत लोगों का अदर अकाउंट में भी ये लिंक हो। तो, तो दोस्तों ये जो ट्रांसफ़र, जब हम अमाउंट को ट्रांसफ़र करेंगे तो ये हमारे लेज़र में शो हो जाएगा जितना भी अमाउंट हम ट्रांसफ़र करेंगे। तो चलिए हम करके देख लेते हैं। हम करते हैं इसमें फाइव हंड्रेड रुपीज़। ठीक है, फाइव हंड्रेड मैंने लिख दिया है। और यहाँ आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक पहला मिलता है यूपीआईडी के थ्रू और दूसरा होता है नेट बैंकिंग के थ्रू। तो आप दोनों में से कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम चेक करने वाले हैं पहले नेट बैंकिंग के थ्रू। तो नेट बैंकिंग को हमने ये सिलेक्ट कर लिया है।
और आपको ये नीचे ट्रांसफ़र वाला ऑप्शन नज़र आ रहा है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप ट्रांसफ़र फंड पे क्लिक करेंगे तो सीधे आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे एसबीआई ऑनलाइन वाली साइट पे, जिससे आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो ये प्रोसेस कर रहा है और प्रोसेस करके ये सीधे ऑनलाइन एसबीआई वाला जो है इस पर खुल जाएगा। योनो एसबीआई के यहाँ खुल चुका है। तो मैं यहाँ यूज़र नेम एंड पासवर्ड डाल के अपना ओपन कर लेता हूँ एंड ट्रांसफ़र कर लेता हूँ। तो ये दोस्तों, ये मैंने लॉगिन कर लिया है। ये जस्ट हम इस इंटरनेट बैंकिंग वाले पेज पे आ चुके हैं। हमें यहाँ जस्ट चेक करना है कि हमारा अमाउंट कितना है और हमें इसे उसके बाद कंफर्म कर देना है। चलिए हम कंफर्म कर देते हैं। कंफर्म करते हैं तो जस्ट वन टाइम और ये जस्ट कंफर्म कराएगा। तो आप नीचे की तरफ देखेंगे तो दोबारा से हमें ये कंफर्म करना है इधर। ये हमने कंफर्म कर दिया एंड now अब हमारे जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर हमारा ओटीपी आएगा। देन हमें यहाँ ओटीपी डाल के कंफर्म कर देना है। तो ओटीपी आने दीजिए, ओटीपी आके हम कंफर्म कर देते हैं इसे। दोस्तों तो हमने यहाँ ओटीपी डाल दिया है, उसके बाद हम ये कंफर्म कर देते हैं। ये हमने कंफर्म कर दिया है एंड now हमारे अकाउंट से ये पैसे डिडक्ट हो चुके हैं। ठीक है, अब ये थोड़ी देर में रीडायरेक्ट हो जाएगा हमारी Sbi securities वाली ऐप में। तो यहाँ आप देखेंगे हम रीडायरेक्ट होके सीधे फंड वाले सेक्शन में वापस आ चुके हैं ऑटोमेटिक। तो यहाँ आपका टोटल अमाउंट 500 शो कर रहा है और यहाँ आपका बैंक होल्ड एंड ट्रांसफ़र में भी 500 शो कर रहा है और यहाँ टोटल हमारा यहाँ पे भी 500 शो कर रहा है। तो इस तरीके से आप फंड को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, हो स-, हो सकता है थोड़ा टाइम लगे ओटीपी आने में, जैसे कि मेरा भी मैंने दूसरी बार रीट्राई किया है जब जाके ओटीपी आया है। कभी-कभी एसबीआई में कोई इशू होने लगता है। तो ये अब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये वाला जो है यहाँ, तो आपको यहाँ पूरी डिटेल शो हो जाएगी। यहाँ देखिए कैश डिलीवरी के लिए आपका 500, future and options, options buy, intraday, e margin और म्यूचुअल फंड। तो आप इस 500 को किसी भी चीज़ में यूज़ कर सकते हैं, चाहे आप कैश डिलीवरी में ट्रेडिंग करें, चाहे आप इंट्राडे में ट्रेडिंग करें, चाहे फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में ट्रेडिंग करें, चाहे ई मार्जिन लेके आप उसमें भी ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो आप इस 500 अमाउंट का यूज़ कहीं भी कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप फंड को ऐड कर सकते हैं। अब हम एक चीज़ और चेक कर लेते हैं, जस्ट जाके हम लिमिट चेक करते हैं। यहाँ हम दोबारा से जाएंगे, लिमिट पे हम क्लिक करेंगे तो दोस्तों आप लिमिट में देखेंगे कि जैसे आपका 500 अमाउंट अभी शो कर रहा है, जिस दिन आप ट्रेडिंग करेंगे तो हम थोड़ा नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ देखेंगे अगर आपने सपोज करो इंट्राडे में कोई ट्रेडिंग करी है, मान लो आपने 200 रुपीज़ से ट्रेडिंग कर ली, तो क्या होगा वो ए माइनस बी करके आपका यहाँ टोटल फंड उसी दिन के लिए दिखाएगा। जैसे ए माइनस बी दिखाया तो 500 माइनस टू हंड्रेड से अगर आपने ट्रेडिंग कर ली तो आपका 300 शो करने लगेगा। अगर आपकी कोई पोजीशन ओपन में है तो आपका यहाँ माइनस में 200 दिखाने लगेगा। तो जितना अमाउंट होगा आपका ट्रेडिंग करने के लिए वो टोटल यहाँ शो होगा, पर टोटल अमाउंट आपका यहाँ कितना भी हो सकता है, बट जो लिमिट आपकी शो होगी ट्रेडिंग के लिए वो हमेशा यहाँ शो होगी। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए, जब भी आप ट्रेडिंग करें तो आप अपनी लिमिट के अकॉर्डिंग ट्रेडिंग कर सकते हैं यहाँ देखकर। एक दिन हम लाइव भी देखेंगे। और अगर आपको विड्रॉ करना है अमाउंट तो आप यहाँ से भी जाके Withdrawal कर सकते हैं। यहाँ आपको रिलीज एंड विड्रॉ का ऑप्शन भी यहाँ मिल रहा है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो विड्रॉ फंड, रिलीज फंड नहीं करना गाइस, अगर आपने ट्रांसफ़र किया है तो हमेशा विड्रॉ करना है, इस चीज़ का ध्यान रखिए। रिलीज फंड खाली आपको होल्ड के केस में करना है, वो मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, काफ़ी डिटेल वीडियो बनानी पड़ेगी उसके लिए ताकि कोई कन्फ्यूजन ना रहे। तो हमें विड्रॉ फंड पर क्लिक करना है तो हम सीधे यहाँ आ जाते हैं, या हम डायरेक्ट वहाँ से भी जाके आ सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ जाना है, क्लिक करना है तो आप होल्ड एंड रिलीज फंड पर भी क्लिक करेंगे यहाँ से, तो यहाँ भी आप डायरेक्ट यहाँ आ सकते हैं। तो विड्रॉ का ऑप्शन, ऑप्शन आपको यहाँ दिखता है, जैसे मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब आप यहाँ देखेंगे तो हम हंड्रेड रुपीज़ करके देखते हैं कि विड्रॉ होता है कि नहीं। तो यहाँ हम रिक्वेस्ट डाल सकते हैं, नीचे आपको विड्रॉ फंड का ऑप्शन यहाँ मिल रहा है। Executed and the day, end of the day, मतलब दिन के आखिरी में ये आपकी रिक्वेस्ट प्रोसेस होगी। तो चलिए मैं विड्रॉ फंड कर दे। तो दोस्तों यहाँ से आप विड्रॉ कर सकते हैं। आप यहाँ चेक करेंगे तो अभी अवेलेबल जो आपका शो हो रहा है ज़ीरो ज़ीरो हो रहा है, क्योंकि मैंने आज ही फंड को ऐड किया है, तो अभी ये यहाँ शो नहीं होगा। आपका नेक्स्ट वर्किंग डे में एटलीस्ट ये शो हो जाएगा। तो जितना अमाउंट आपका यहाँ शो होगा उतना ही अमाउंट को आप विड्रॉ कर सकते हैं, उससे कम अमाउंट को विड्रॉ कर सकते हैं या इक्वल टू, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल ये शो नहीं हो रहा है तो विड्रॉ का ऑप्शन अभी नहीं हो पाएगा। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि विड्रॉ हम कैसे कर सकते हैं। तो आज हमने सीख लिया कि हम फंड को कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं एंड और हम उससे लिमिट पता कर सकते हैं एंड then withdraw का ऑप्शन हमें यहाँ मिलता है। अगर हम ट्रांसफ़र हिस्ट्री में जाके एक बार चेक करें तो यहाँ हमें पता चल जाएगा कि हमारा कितने टाइम फेलियर हुआ है और ये हमारा सक्सेस जो हो गया है वो। अब आप यहाँ देखेंगे तो मेरा थर्ड टाइम में सक्सेस हो पाया क्योंकि ओटीपी नहीं आ रहा था, तो मैंने दो बार ट्राई किया था। तो यहाँ आपको हिस्ट्री दिख जाएगी, जितनी भी आपने फंड को ट्रांसफ़र और Withdrawal और होल्ड जो भी आपने किया होगा वो आपको सब यहाँ ट्रांसफ़र हिस्ट्री में शो हो जाएगा। तो इस तरीके से आप फंड को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो I hope guys आपको वीडियो अच्छा लगा हो और आपके काम आया हो। अगर वो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करना ना भूलें। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। आज के लिए धन्यवाद।